प्रॉब्लम डिसकेस करेंगे जो रिलेटिड है कंसेप्ट आफ रेट से रेट कहते हैं कमपैरिजन आफ ग्रूपस आफ क्वांटिटीज जो के डिफरेंट होने चाहिए ठीक है अब एक क्वेस्चेन हमारा ये के मतलब यहां पर रेट के हवाले से बात हो रही है कि अगर एक कोई बंदा है पेंटर है फर्स करें एक वाल है ठीक है जिसका एरिया में कहता हूँ के ये टू फिफ्टी स्क्वेर मीटर है तो इसे ही वो पेंट कर लेता है पांच गहंटों में ठीक है तो उसकी स्पीड या उसका जो रेट बना इसके हिसाब से कि वो पेंट कर रहा है वो क्या बनेगा कि हम तू फिफ्टी को जो उसका वर्क एक तरह से कॉंसीडर हो रहा है उसको डिवाइड कर देंगे टाइम से ठीक है जो कितना है फाइफ आवर्स का है तो हम यहाँ पर यह देख लेते हैं कि वो एक घंटे में कितना काम कर रहा है ठीक है इस रेट से तो फाइफ से डिवाइड कर लेते हैं तो हमाँ पाथ जो रेट आ रहा है इस पेंटर का पेंट करने का वो आ रहा है कि 50 स्क्वेर मीटर वली वाल वो एक घंटे में पेंट कर रहा है ठीक है अब हमने बताना यह है कि 3000 अगर स्क्वेर मीटर वली वाल हो जाए तो वो कितने घंटों में पेंट करेगा देखें, हम अगर एक घंटे का उसका काम देख लिया हमने अब हम यह देखेंगे कि 3000 जो है, वो 50 से कितने टाइम बिगर है तो इसके लिए अगर मैं यहाँ पर 3000 को डिवाइड कर दूँ 50 से, तो इसमें पास आंसर आ जाएगा, 60 इसका मतलब कि अब उसका काम 60 गुना जएदा बढ़ गया है ठीक है, यानि इस जैसी 60 वाल्स अब वो पेंट करेगा तो जारी बात है कि उसको कितना टाइम लगेगा, 60 आवर्स लगेगा अब हम मैथमेटिकली कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे रेट, यहाँ पर एरिया हमने लिखा था, जो पेंट किया उसने और यहाँ पर टाइम, चुक्कि हमने टाइम मालूम करना है, तो टाइम और रेट को, इनकी पोजिशन को इंटरचेंज कर देंगे और जो एरिया है, इसको रेट से डिवाइड कर देंगे, जो कि आप देख सकते हैं कि 3000 अगर स्क्वेर मीटर एरिया था, और 50 स्क्वेर मीटर पर आवर रेट था, यह डिवियन हमें 60 आवर्स में जो है वो टाइम बता देगी